इस वक की बड़ी और एहम जानकारी आपको उजयन से बता रहे हैं CM डॉक्टर मोहन यादफ के पिता का निधन हो चुका है ये बड़ी जानकारी सामने आ रही है साथी आपको बता दे की थोड़ी देर में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा ये बड़ा अपडेट इस वक का सामने आ रहा है भूकी माता मंदिव के पास उनका अंतिम संस्कार होगा बता दे की CM डॉक्टर मोहन यादफ के पिता का निधन हो गया है पूनमचंद यादफ ने 100 साल क्यूंबर में अंतिम सास लेगा लंबे समय से वो बिमार चल रहे थे जिसके चलते उन्हें उज्जैंग के अस्पतार में भर्ती भी कराया गया था और CM डॉक्टर मोहन यादफ के पिता का निधन मंगलवार की देवरात हुआ साथी बता दे कि थोड़ी देर में उनका अंतिम संसकार किया जाएगा और भूकी माता मंदिर के पास उनका अंतिम संसकार होगा यह बड़ी खबर इस वक्ट की सामने आ रहे है जोहां आपको बता दे कि CM मोहन यादफ के पिता जी का निधन हो गया है और उनका अंतिम संसकार कुछ ही समय में किया जाएगा साथी आपको बता दे कि 100 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सास ली है और भूकी माता मंदिर में उनका अंतिम संसकार आज किया जाएगा ये बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है आपका सुरों में भी देख सकते है उनम्चंद यादव ने 100 साल की उम्र में अंतिम सास ली है थोड़ी देर में उनको अंतिम विदाई दी जाएगी ये बड़ी खबर सामने आ रही है थोड़ी देर में उनका अंतिम संसकार किया जाएगा बतादे कि उजयन के एक अस्पताल में तवियत खराब होने के चलते उन्हें भरती करा गया था जिसके बाद 100 साल की उम्र में उन्हें अंतिम सास ली और आज उनका अंतिम संसकार होने जा रहा है ये बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है भूकी माता मंदिर में उनका अंतिम संसकार किया जाएगा वो करीब सौ वर्ष के थे और एक हफते से बिमार चल वह थे जिसके चलते उन्हें उज्जेन के एक अस्पतार में भरती कराया गया था और पिता के निधन की खबर पाते ही मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बोपाल से तुरंट उज्जेन भी पहुचे रहे हैं साथी आपको बता दे कि उनके अंतिम संसकार का भी समय होता जा रहा है और कुछ ही देल में उनको अंतिम विदाई दी जाएगी उज्जेन के भूकी माता मंदिर के पास उनका अंतिम संसकार किया जाएगा ये बड़ी खबर इस वक्ट की सामने आ रही है साथी आपको बता दे कि मुख्यमंत्री के पिता के निधन पर ये बड़ी खबर इस वक्ट की सामने आ रही है जो आपको बता दे कि सौर साल की उम्र में डॉक्टर सीम मोहन यादव के पिता ने अंतिम सासली उनका अंतिम संसकार भी अब किया जाएगा बूकी माता मंदिर के पास आज उनका अंतिम संसकार होने वाला है साथी अगर पूनमचंद यादव की बात करे तो उन्होंने अपने जीवन में काफी संगर्ष भी किया है स्वावर्ष की उम्र होने के बाद भी वो उपज पेशने के लिए खुद मंदी जाते थे करीब एक हफते से उनकी तवियत नासाज थी जिसके चलते उन्हें उज्जेन के एक अस्पतार में भर्प्ती कराए गया था और करदेव रात उन्होंने सौ साल की उम्र में अपनी अंतिम संस्कार किया जाएगा यह बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है आप तस्विलों में भी देख सकते हैं थोड़ी ही देल में अब दॉक्टर सेम मोहन यादव के पिता जी को अंतिम विदाई दी जाएगी भूकी माता मंदर के पास आज उज्जेन में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा जिसको लेकर सभी तयावियां भी की जा रही है ये बड़ी कबर इस वक्ट की सामने आ रही है सेम दॉक्टर मोहन यादव के पिता का निधन हो गया है अब उनको अंतिम संस्कार के लिए उज्जेन के भूकी माता मंदर के पास भी ले जाए जा रहा है साथे आपको बता दे कि तमाम दिगज नेताओं ने गहरा दुख व्यक्त किया है